शनरेश परेश महेश विलेश यभूशन भो साम्ब सदाशिव शम्भो शंकर शरणम मेथव चरण युगम शनरेश परेश महेश विलेश यभूशन भो साम्ब सदाशिव शम्भो शंकर शरणम मेथव चरण युगम हर हर महादेव शम्भू काशे विश्वनात गंगे जी हाँ अब हमारी जोतिलिंकी की यात्रा पहँच चुकी है काशे इसे भगवान शिव की रागधानी होने की उपाधी प्राप्त है श्री विश्वनात जोतिलिंग्य के रूप में इस्था पे अपने अविमुक्तेश्वर जोतिलिंग्य की महीमा स्वय भगवान शिव ने मा पार्वती को बताई थी काशी को खवार्षिव ने अपने तृशूल पर ठाम रखा है इसलिए प्रले की बेला भी कभी काशी को कुछ नहीं कर सकती इसलिए काशी को आदियस थाली भी कहा गया है काशि विश्वनाथ के दर्शन मात्र से सभी दार्दशा जोतिलिंगे के दर्शन का पुर्ण मिलता है संसार का वो मंदिर जिसके दर्शन मात्र से ही मोक्ष की प्राप्ति होती है अम काशि विश्वनाथ या नमाहा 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 वारा नसी एक ऐसा स्थान है जहां प्रथम जियोतिरलिंग काशी विश्वनात विराजमान है काशी संसार की सबसे प्राची नगरी है 12 जोतिरलिंगों में भगवान शंकर का विश्वनात नामक जोतिरलिंग काशी में काशी विश्वनात के नाम से प्रसिद्ध है और इंकावन शक्ति पीठों में से एक शक्ति पीठ मनी करने का भी यहीं है काशी विश्वनात मंदिर का कई बार निर्मान हुआ काशी विश्वनात मंदिर का जोतिरलिंग 12 जोतिरलिंग में सबसे महत्वपून जोतिरलिंग है ये जोतिलिंग चिकने काले पत्थर से बना हुआ है श्री विश्वनात का जोतिलिंग गर्व गहर के एक कुने में स्थित है काशी विश्वनात के जोतिलिंग पर हमेशा पंचामनत से अभिशेक होता रहता है पूल और बेल पत्रों से शिवलिंग हमेशा श्रिंगारित रहता है महाशिवरात्री, दीपावली, त्रिपुरारी पूर्णीमा, श्रिंगारी एकादशी, आधी त्यावारों के दिन काशी विश्वनात्जी को वस्त्र अलंकारों से विभूशित किया जाता है अनाथो के नाथ, ब्रह्मान नायक, शिवजी यहां निवास करते हैं शिवजी को भोले नाथ भी कहा जाता है OM NAMAS ASHEVA OM NAMAS ASHEVA OM NAMAS ASHEVA OM NAMAS SHEVA ओम नमस्षिवार यहां भगवान भोले नार मरते हुए प्राणी के कानों हे तारक मंत्र फुटते हैं तारक मंत्र के प्रभाव से पापी से पापी मनुष्य भी सहज ही भवसागर की बाधाओं से पार हो जाते हैं ओम महा दीमा दीमा नम गुत-ख्योट व उम्म हा दीमा नमा ओम महा दीमा लो महा दीमा नमा कहते हैं काशी नगरी का प्रलय काल में भी लोग नहीं होगा उस समय भगवान शिव इसे अपनी त्रिशूल पर धारण कर लेंगे और श्रिष्टी काल आने पर पुनह यथा स्थान रख देंगे विश्या सक्त चित्तो अपी त्यक्त धर्म रतिर नरह इह क्षेत्र म्रता सो अपी संसारे नाव पुनर्भवेत अर्थात विश्यों से आसत अधर्मी निरत व्यक्ती भी यदि इस काशी छेत्र में मृत्यों को प्राप्त हो तो उसे भी पुनह संसार बंदर में नहीं आना प भगवान शिव को विश्वेश्वर और विश्वनात नाम से पुकारा जाता है इस सारे विश्व सभी प्राणियों के परमेश्वर हैं नाथों के नाथ हैं शिव भक्त काशी में अपनी मनुकामनाय पूरी करने आते हैं क्योंकि उन्हें विश्वेश्वर महादेव की अनंत शक्ती पर पूरा विश्वास है स्वामी विवेका नमी जी, स्वामी तयानंद सरस्वती जी, गो स्वामी तुलसिदास जी इन जैसे महान लोगों का आगमन इस मंदिल में हुआ है एक बार महारानी अहिल्यावाई के स्वापन में भगवान शेवाई, महारानी उनकी भक्त थी, स्वापन में शिवजी के दर्शन कर, महारानी अत्यंत प्रसंद हो गई और उन्होंने सन 1777 में इस मंदिर का निर्मान करवाया महाराजा रंजित सिहने 1853 में 1000 किलोग्राम शुद्ध सोने से मंदिर के कलश को गड़वाया शिखर पर स्वण लेपन होने के कारण इसे स्वण मंदिर भी कहते है वारा नसी में घाटो और गंगा नभी के अत्रिक काशी वश्वनाज मंदिल में स्थापित शिवलिंग वारा नसी का मुख्य ठादिक आक्रशन बना हुआ है कि मैं नमस शिवा और नमस शिवा और नमस शिवा और पर नमस शिवा नमस शिवा ऑफ कि जिस तरह सूरे एक जगाए पर होकर भी पूरे संसार को रोश्णी देता है। उसी तरह काशी का प्रभाव भी पूरे जगत में फैला हुआ है। इसी लिए पारवती जी ने शिव जी से निवास के लिए कोई अन्य स्थान ढूरने की प्रात्ना की। इस संहार से राजा दुखी हुए। उन्होंने घोर तपस्या करके ब्रह्म देव को प्रसन्न किया। और उनसे अपना दुख दूर करने की प्रात्ना की। ब्रह्म देव के कहने से शिव जी मंदराचल चले गए। परन्तु वो वारनसी का मोह ना छोड़ पाए। तभी भगवान विश्णु ने राजा को ज्यानुपदेश दिया। और राजा को तपवन में जाने का आदेश दिया। उसके बाद वारनसी महादेव का स्थाई निवास्थान हो गया। और बगवान शिब ने तृशूल पर वारनसी नगरी की स्थापना की। करता पर वारनसी ने स्थाफना की। अजय शिव ओमकारा ब्रह्मा विष्णु सदाशिव अर्धांगी धारा ओ हर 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 महादेव ओ हर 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 महादेव एकानन चतूरानन पंचानन राजे हंसानन गरूलासन ब्रिश्वाहन साजे ओ हर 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 महादेव ओ हर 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 महादेव बारा जयोतिलिंगों में सर्व प्रथम काशी विश्वनात जी की मंगला आर्ती की जाती है ग्यारा पंडिक, ग्यारा जयोतिलिंगों के रूप में काशी विश्वनात की मंगला आर्ती करते हैं शेवलिंग को दूद, दही, ग्रित, शहद, गंगाजल, चर्णाम्रत से स्नान कराया जाता है महादेव को भांग, धतूरा, आंक भी चड़ाया जाता है संसार भर से लोग यहां महादेव के अभिशेख भतू आते हैं ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई भग्वान काशी विश्वनात आप पर दयादर्श्टी बनाय रखें जोदिलिंग की हमारी यात्रा पूरे सावन चलती रहेगी फिलहाज इस यात्रा को छोटा सा विराम देते हैं अब मिलेंगे सावन के चोथे सोंबार जब हमारी यात्रा पहुँचेगी देव भर के बाबा पैदनात के दरबार तो आज देजिए इजाजर ओम नमस्षिवार्ट इश गिरीश नरेश परेश महेश विलेश यभूश नभू साम्व सदाशिव शंभो शंकरश नभू